हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम यहाँ पर टीचिंग एप्टीट्यूड के कुछ क्वेश्चनों को सॉल्व करने वाले हैं और प्यारे साथियों, ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन है। देखो, होता क्या है, बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं जो फर्स्ट पेपर को बहुत अच्छे से नहीं पढ़े हुए होते हैं, लेकिन फिर भी उनका बहुत अच्छा स्कोर हो जाता है। कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो फर्स्ट पेपर की बहुत ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करते हैं, लेकिन फिर भी उनका अच्छा स्कोर नहीं हो पाता है, क्योंकि फर्स्ट पेपर में हमारे बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं, जिनको हम केवल और केवल समझकर ही ठीक कर सकते हैं। आपने उनको कितना रट रखा है उससे आप ठीक नहीं कर पाओगे क्वेश्चन। अंडरस्टैंडिंग वाले क्वेश्चनों को केवल आप समझ के ही ठीक कर पाओगे, ठीक है। यदि आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल ठीक है, आपका समझने का तरीका सही है, आपने क्वेश्चन को सही ढंग से समझ लिया, तो आप उस क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट ठीक करोगे, फिर चाहे आप पढ़े हुए हो या फिर ना पढ़े हुए हो। तो यहाँ पर मैं आज आपको अंडरस्टैंडिंग टाइप के जो क्वेश्चन है उनको सोल्व करने का तरीका बताता हूँ कि हम अंडरस्टैंडिंग टाइप के क्वेश्चनों को किस तरीके से सोल्व करें। और प्यारे साथियों, यदि आपको ये तरीका आ गया ना, तो आप हंड्रेड परसेंट कम से कम आठ से दस क्वेश्चन ज़्यादा ठीक करके आओगे, ठीक है। क्योंकि पंद्रह के आसपास अंडरस्टैंडिंग टाइप के क्वेश्चन आते हैं। कुछ क्वेश्चनों की जो अंडरस्टैंडिंग लेवल होती है वो बहुत ही ईजी होती है, वो हमें नॉर्मली तरीके से समझ में आ जाती है। लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो थोड़े से डिफिकल्ट टाइप के होते हैं, उनमें कुछ जो क्वेश्चन की लैंग्वेज होती है वो घुमा फिरा के दी जाती है, जिसकी वजह से हम उसको समझ नहीं पाते और वो क्वेश्चन हमारी छोटी-छोटी गलतियों की वजह से गलत हो जाते हैं। तो इस वीडियो का आप लास्ट तक जरूर देखना, आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो प्यारे साथियों, अब हम शुरुआत करते हैं। आपने अभी तक यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर मैं फिलहाल में इसी टाइप के बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर रहा हूं जो आपको पेपर में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। अब पहला क्वेश्चन है, देखो क्वेश्चन में क्या करना है, हम क्या करते हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी दिखाते हैं। जल्दबाजी का मतलब है हम क्वेश्चन को स्पीड से पढ़ते हैं टाइम बचाने के चक्कर में। देखो, आप क्वेश्चन को बहुत स्पीड से पढ़कर पेपर में टाइम बचा नहीं सकते। आप स्पीड से पढ़ रहे हो, आपको पता ही नहीं चला कि आपने क्या पढ़ लिया, आपने क्वेश्चन को समझा ही नहीं। तो आपको जो रीडिंग करनी है क्वेश्चन की, वो इस तरीके से करनी है कि आपको वो क्वेश्चन एक बार में ही समझ में आ जाए, दोबारा से आपको उस क्वेश्चन को ना पढ़ना पड़े। और आपको इतने स्लो भी तरीके से नहीं पढ़ना है कि आप पढ़ने पढ़ने में एक मिनट लगा दो। आपको थोड़ा स्पीड से क्वेश्चन को पढ़ना है, लेकिन समझते हुए पढ़ना है। जो भी आप पढ़ रहे हो वो आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। अब हम पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। नीचे दी गई सूची में कौन सी रणनीतियां प्रत्यक्ष शिक्षण से संबंधित हैं? अब प्यारे साथियों, यहाँ पर कुछ रणनीतियां लिखी हुई हैं और वो रणनीतियां हैं जो प्रत्यक्ष शिक्षण से संबंधित है, उन्हें हमें छांटना है। यहाँ पर यहाँ पर जितनी भी रणनीतियां लिखी हुई हैं वो दो टाइप की हैं।
एक तो प्रत्यक्ष शिक्षण से संबंधित है, कुछ हैं जो अप्रत्यक्ष शिक्षण से संबंधित है। अब इनमें से हमें उन रणनीतियों को निकला, निकालना है जो प्रत्यक्ष शिक्षण से संबंधित है। हमने क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ ली। अब हम एक एक ऑप्शन को पढ़ते चलते हैं और रफ पेज में लिखते चलते हैं। हमें क्या करना है, जिस जिसको लेकर हमें ऐसा लगता है कि ये इसका सही आंसर हो सकता है, उसे हमें मार्क करते हुए चलना है। पहला, उदाहरण और व्याख्या प्रदान करना। ठीक है भाई, आप उदाहरण दे के समझा रहे हो, साथ ही साथ उसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हो। जैसे कोई भी चीज़ है, सपोज that शिक्षण की कोई विधि है, एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च है, उसके मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल बताऊँ और हर एक एग्जाम्पल को मैं आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूँ, आपको बहुत अच्छे से समझाऊं, तो आपको एक रियलिटी जैसा आभास होगा। भाई हम एग्जाम्पल देकर क्यों सोल्व करवाते हैं? एक क्वेश्चन होता है, उसी क्वेश्चन के हम पाँच एग्जाम्पल देते हैं, तो वो पाँच एग्जाम्पल क्या है, जो रियल क्वेश्चन है उससे बिल्कुल रियलिटी के साथ मिलते जुलते होते हैं। वो जो पाँच एग्जाम्पल हैं वो बिल्कुल ठीक वैसे होते हैं जैसा वो पहला क्वेश्चन था, पहला मेन क्वेश्चन था। तो यहाँ पर हमें प्रत्यक्ष का आभास होता है, इस स्थिति में हमें प्रत्यक्ष का आभास होता है। भाई उदाहरण का हम उपयोग क्यों करते हैं? मैथ का कोई क्वेश्चन सोल्व किया, पाँच प्लस चार प्लस तीन, ठीक है, पाँच चार नौ तीन बारह होते हैं। अब मैंने इसी का एग्जाम्पल किया, नौ प्लस तीन प्लस पाँच। अब यहाँ पर संख्या अलग हो गई, लेकिन तरीका वो ही है। ये इसका एक उदाहरण है। अब ये वाला जो उदाहरण है ना, वो हमें इस रियल क्वेश्चन का आभास करवा रहा है, तो हम इसको प्रत्यक्ष कह सकते हैं। उदाहरणों के द्वारा हमें प्रत्यक्ष का आभास होता है, रियलिटी का आभास होता है कि जैसा रियल क्वेश्चन था बिल्कुल ठीक वैसे ये एग्जाम्पल हैं। समझ में आ गई ये बात? तो यहाँ पर हमें प्यारे साथियों उदाहरण के माध्यम से प्रत्यक्ष शिक्षण का अनुभव होता है। पूछताछ को बढ़ावा देना, कक्षा में पूछताछ को बढ़ावा दिया जा रहा है। मैंने आपको बोला कि भाई आप इस क्वेश्चन को याद करो अच्छे से और इसका आंसर बताओ मेरे को, या मैंने आपका टेस्ट लिया, कक्षा में पाँच कैंडिडेट बैठे हुए थे, पाँच के पाँच कैंडिडेटों का मैंने टेस्ट लिया। अब वो टेस्ट मैं दो तरीके से ले रहा हूँ। एक तो तरीका ये कि आपको अपना खुद का आंसर लिखना है बिना चीटिंग किए हुए, और दूसरा मैं कहूँ आपको कि आप पूछताछ करके लिख सकते हो। तो जब आप अपना खुद का रियलिटी के साथ आंसर लिखोगे तो वो आपका एक प्रत्यक्ष आंसर होगा, लेकिन यदि आप डिस्कस करके लिखोगे ना तो वो प्यारे साथियों आपका खुद का आंसर नहीं होगा, वो आपकी चीटिंग का आंसर होगा, वो किसी दूसरे कैंडिडेट का आंसर होगा जिसने आप, जिसको आपने चीटिंग करके लिख लिया है। तो पूछताछ को बढ़ावा देने से प्यारे साथियों क्या होता है, पूछताछ को बढ़ावा देने से क्या होता है, अप्रत्यक्ष शिक्षण का उदाहरण है ये, ना कि प्रत्यक्ष शिक्षण का। तो हमें ऐसा लगा कि पहला है जो प्रत्यक्ष का उदाहरण हो गया, दूसरा अप्रत्यक्ष का उदाहरण हो गया। अवधारणाओं पर ध्यान केंद्रित करना, अब जो टीचर अवधारणाएँ समझा रहे हैं, अब अवधारणाओं उन पर ध्यान केंद्रित कर रहे हो, उदाहरण नहीं दिए जा रहे, वहां पर केवल अवधारणाओं पर ध्यान केंद्रित करवाया जा रहा है, तो प्यारे साथियों वहां पर भी हमें प्रत्यक्ष जैसा आभास नहीं होगा। लेकिन आपको लगा ऐसा कि यार ये भी प्रत्यक्ष जैसा हो सकता है, तो इसको भी आप लिख लो। पहला लिख लिया, तीसरा लिख लिया, दूसरा आपको कंफर्म हो गया था इसलिए इसको आपने कैंसिल कर दिया। उसके बाद अन्वीक्षणात्मक और पुनः प्रस्तुति परखता, अब आपको इन दोनों का मतलब ही नहीं पता कि अन्वीक्षणात्मकता क्या होता है, पुनः प्रस्तुति परखता क्या होता है, इन दोनों का मतलब ही नहीं पता है। आप इसको पेंडिंग में डाल दो, ठीक है। जब इनका मतलब ही नहीं पता आपको तो फिर यहां पर टाइम क्यों लगा रहे हो, पेंडिंग में डाल के आगे चलो। अभ्यास और प्रतिपुष्टि प्रदान करना, अभ्यास करना, भाई उदाहरण ले लो और चाहे अभ्यास ले लो, बात एक ही है ना। मैंने पांच प्लस तीन प्लस तीन लिखा, तेरह होते हैं। मैंने दूसरा एग्जाम्पल दिया पांच प्लस नौ प्लस चार, अट्ठारह होते हैं। तो आप क्या कर रहे हो, ये आपका मेन क्वेश्चन था, उदाहरणों के माध्यम से क्या कर रहे हो आप, अभ्यास कर रहे हो। तो उदाहरण बोल दो चाहे अभ्यास करना कह दो, भाई आप अभ्यास करोगे तो किसका करोगे, उदाहरणों का तो करोगे अभ्यास। और यदि आप उदाहरण सोल्व कर रहे हो तो आप अभ्यास कर रहे हो, बात बिल्कुल सेम है। तो यहां पर भी हमें रियलिटी का आभास होगा। चौथा हमें समझ में नहीं आया, दूसरा हमारा कंफर्म हो गया कि इसमें शामिल नहीं है, पहला, तीसरा और पांचवा हमारा सही लग रहा है। समस्या प्रस्तुत करना और उसका समस्या का समाधान करना, भाई समस्या प्रस्तुत कर दिया, समस्या का समाधान करवा रहे, तो इसमें आपको रियलिटी वाला आभास नहीं होगा किसी भी हाल में। मैंने आपको कोई समस्या दी और उस समस्या का आपने समाधान निकाल दिया, तो जरूरी है कि आपको वो रियलिटी वाला आभास हो। भाई आपको मैंने कोई भी समस्या दी और मैंने कहा कि समस्या का समाधान निकालो, तो उस समस्या के समाधान से आप रियलिटी वाला आभास नहीं ले सकते। आपने क्वेश्चन को समझा, छह के छह ऑप्शनों को समझा, जो आपको ठीक लग रहा था पढ़ने के साथ साथ ही आपने उनको टिक कर दिया। अब आते हैं नीचे, सबसे मेन हमें कौन सा क्वेश्चन ठीक लग रहा है। अब ये हमारे सामने चार ऑप्शन है, ठीक है। अब हमें देखो प्यारे साथियों, चारों के चारों ऑप्शनों को देखना है अच्छे से और इसको अब हम शुरुआत करते हैं। देखो सबसे पहले प्यारे साथियों, हमें ऐसा लगा था कि जो ऑप्शन सेकंड है ये बिल्कुल गलत है, ये हंड्रेड परसेंट अप्रत्यक्ष शिक्षण का उदाहरण है। ये हमें हंड्रेड परसेंट लग गया था कि ये प्रत्यक्ष शिक्षण का नहीं बल्कि अप्रत्यक्ष शिक्षण से संबंधित है। तो अब हमें ऑप्शनों में देखना है कि कौन सा ऑप्शन है जिसमें दो है, जहां जहां पर दो है वो तो इसका आंसर हो ही नहीं सकता। तो पहले ऑप्शन में और बी ऑप्शन में दो दो है, इसलिए ये तो दोनों यहीं पर कट हो गए। अब हमें आंसर करना है सी में से और डी में से।
भाई अब या तो सी में से ठीक होगा या डी में से ठीक होगा। अब देखो यहाँ पर पांच पांच चार चार, मतलब चौथे का और पांचवें का झंझट खत्म कि ये तो हंड्रेड परसेंट फिक्स होंगे। तो हम कंफ्यूज किस किस में थे इसका हमें पता चल ही नहीं रहा था, लेकिन अब हमें ऑप्शन से पता चल गया कि ये तो भाई हंड्रेड परसेंट आंसर में होगा। पांचवें का भी पता चल गया कि भाई ये भी हंड्रेड परसेंट आंसर में होगा। अब हमें देखो चौथा पांचवा तो हंड्रेड परसेंट होगा ही, अब हमें पता चलाना है पहले में और छठे में, इन दोनों में से कौन सा हो सकता है, दोनों में से कौन सा हो सकता है। अब हमें पहले को पढ़ना है और छठे को पढ़ना है। पहले को पढ़ो, छठे को पढ़ो, दोनों में से किसी एक को सेलेक्ट करना है। उदाहरण और व्याख्या प्रदान करना पहला हो गया, समस्या प्रस्तुति और समस्या समाधान करना। तो इन दोनों में से जो प्यारे साथियों उदाहरण और व्याख्या प्रदान करना है वो प्रत्यक्ष शिक्षण का उदाहरण है। तो यहां पर आप क्या कर दोगे, ऑप्शन ए कर दोगे, ठीक है, ऑप्शन ए ठीक कर दोगे। अब यहां पर या तो आपने यदि क्वेश्चन को अच्छे से समझ लिया तो आपका क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तो बिल्कुल जायज सा पता चल रहा है कि ये हो ही नहीं सकता प्रत्यक्ष का उदाहरण, उदाहरण प्रस्तुत करना ही प्रत्यक्ष का उदाहरण होगा। बाई चांस किसी कैंडिडेट ने को पता नहीं है, वो कंफ्यूज है कि यार पहला होगा या पांचवा होगा, छठा होगा, पहला होगा या छठा होगा, भाई वो इन दोनों में से किसी को भी आंसर लगाएगा तो उसके क्वेश्चन ठीक होने का परसेंट कितना हो गया, फिफ्टी परसेंट हो गया। भाई या तो आप चार में लगाओ तुक्का तो ठीक होने के चांस पच्चीस परसेंट रह गए, और यदि आप इन दो में तुक्का लगा रहे हो तो क्वेश्चन के ठीक होने के चांस कितने परसेंट हो गए, पचास परसेंट हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर सी हो गया, और ऑलमोस्ट यहाँ पर हर कोई यदि इस तरीके से क्वेश्चन सोल्व करेगा तो सी ही करके आएगा, ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे आप ऑप्शन के बेस पर नहीं चलते, आप इसी के पीछे लगे रहते यार इसका मतलब नहीं पता है, अब क्या करें। अब कुछ लोग सोचते हैं कि यार इसको हम ठीक मान लेते हैं, या कुछ लोग सोचते हैं कि यार ये गलत हो सकता है। यहाँ पर आप दिमाग लगाते, आपने मान लिया कि यार ये गलत हो सकता है, ठीक है। अब गलत हो सकता है तो आप क्या करते, इन दोनों को क्रॉस करते और आंसर यहां से सेलेक्ट करते, यहीं से करते हैं ना सेलेक्ट आंसर। यदि आप चौथे को गलत मानते तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, और आप पहला ठीक करके आ जाते और आपका क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट गलत हो जाता। यदि आप चौथे वाले को ऐसा मान लेते कि यार ये गलत हो सकता है तो आप आंसर ए करके आते जो आपका क्वेश्चन गलत हो जाता, और आप किस प्राउड के साथ आते कि यार मेरा क्वेश्चन ठीक हो गया, ये तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था, आंसर के में पता चला कि मैंने तो बहुत बड़ी गड़बड़ कर दी, क्वेश्चन मेरा गलत हो गया। तो आप इस तरीके से क्वेश्चन सोल्व करो, आपको क्वेश्चन को भी समझदारी के साथ पढ़ना है, हर एक ऑप्शन को भी साथ साथ जब पढ़ रहे हो तो समझदारी के साथ ही पढ़ना है। और जब आप आंसर फिलअप कर रहे हो तो प्यारे साथियों जो भी आप टिक लगा रहे हो ए बी सी डी, यदि वो क्वेश्चन आपका पढ़ा हुआ है तो आप एक बार आंसर लगाने से पहले एक से दो सेकंड के लिए सोचो कि क्या मैं ये लगा रहा हूं जो ठीक लगा रहा हूं।
ठीक है, अब हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से परीक्षण के किस प्रकार में एक विद्यार्थी के दूसरे विद्यार्थी के कार्य निष्पादन के साथ परस्पर तुलना की जाती है? अब प्यारे साथियों, इस वाले क्वेश्चन को तो केवल वो ही कैंडिडेट ठीक कर सकता है जिसका पढ़ा हुआ है। ठीक है भाई, निकट संदर्भित परीक्षण होता क्या है इसका पता होना चाहिए, नैदानिक परीक्षण क्या होता है इसका पता होना चाहिए, संकलनात्मक परीक्षण क्या होता है इसका पता होना चाहिए, मानक संदर्भित परीक्षण होता क्या है इसका पता होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन को तो केवल वो कैंडिडेट ठीक कर पाएँगे जिनको पता है कि मानक संदर्भित और निकट संदर्भित है क्या। ठीक है, तो ये तो वही कैंडिडेट ठीक कर पाएँगे हर हाल में जिनको पढ़ा हुआ है यह टॉपिक है। अब मैं देखो प्यारे साथियों, यहाँ पर सही आंसर होगा मानक संदर्भित परीक्षण। देखो निकट संदर्भित परीक्षण और मानक संदर्भित परीक्षण में क्या होता है, देखो हमारा जो रिजल्ट है ना वो दो तरीके से आता है, एक तो परसेंटेज में आता है, एक परसेंटाइल में आता है। परसेंटाइल में क्या होता है सीन, मानक संदर्भित परीक्षण को अप्लाई किया जाता है, और जब हमारा रिजल्ट परसेंटेज में आता है तो वो क्या होता है, निकट संदर्भित परीक्षण होता है। प्यारे साथियों, जब परसेंटाइल बनती है ना तो परसेंटाइल किस तरीके से बनती है, आपस में तुलना करके बनती है। जिसके सबसे ज्यादा नंबर आ रहे हैं उसको 100 परसेंटाइल मार्क्स आएँगे। ठीक है भाई, एक कैंडिडेट थे जिसके 100 में से 100 नंबर आए, उसका क्या होगा, 100 परसेंटाइल होगा। अब जिसके 99 नंबर आए, ये दूसरी पोजीशन है, तो इसके क्या परसेंटाइल होगी प्यारे साथियों, 99 परसेंटाइल होगी। तीसरा कैंडिडेट था जिसके तिरानवे नंबर आए, तो इसकी क्या होगी, अट्ठानवे परसेंटाइल होगी। आपस में कंपेयर कर रहे हैं, सबसे ज्यादा मार्क्स लाने वाले को सबसे ज्यादा परसेंटाइल मिल जाएगी, उससे कम मार्क्स वाले नंबर लाने वाले कैंडिडेट का जो परसेंटाइल होगा उससे कम होगा, उससे कम मार्क्स लाने वाले कैंडिडेट का परसेंटाइल उससे कम होगा। ठीक है, तो जो परसेंटाइल में रिजल्ट निकलता है वो आपस में कंपेयर करके निकलता है। तो ये किसका उदाहरण है, मानक संदर्भित का। डायरेक्टली परसेंटेज निकला है, पचहत्तर परसेंटेज बनी, सत्तर परसेंटेज बनी, चालीस परसेंटेज बनी, वो हमारा अपना खुद का रिजल्ट है, इसमें हमारे रिजल्ट की किसी के साथ कोई तुलना नहीं की जा रही है। तो जो प्रतिशत में रिजल्ट आता है वो निकट संदर्भित का उदाहरण होता है, जो परसेंटाइल में रिजल्ट आता है वो मानक संदर्भित का उदाहरण होता है। परसेंटाइल आपस में तुलना करके निकाली जाती है, परसेंटेज इंडिविजुअल तरीके से निकाली जाती है, खुद की पर्सनल निकाली जाती है। और प्यारे साथियों, आपके लिए एक बहुत अच्छी खुशखबरी है। यदि आपका टारगेट है जेआरएफ क्वालिफाई करना, नेट क्वालिफाई करना, आप चाहते हो कि यदि फर्स्ट पेपर में 35 प्लस क्वेश्चन ठीक हो जाएं तो अब की बार हमारा जेआरएफ कोई नहीं रोक पाएगा, नेट कोई नहीं रोक पाएगा। लेकिन आपके 35 प्लस क्वेश्चन ठीक नहीं हो रहे, आपको डर लग रहा है कि यार पता नहीं 35 प्लस क्वेश्चन ठीक होंगे या नहीं होंगे, तो यहाँ पर प्यारे साथियों नेट के फर्स्ट पेपर का क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुका है। आप यदि फर्स्ट पेपर में 35 प्लस क्वेश्चन ठीक करना चाहते हो तो हमारा क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर है अठहत्तर इक्यानवे पैंतीस जीरो चार सत्तर, जिसके थ्रू आपको हमारा क्रैश कोर्स मिल जाएगा। इसका फिलहाल में चार्ज केवल पाँच सौ रुपये है प्यारे साथियों, केवल पाँच सौ रुपये चार्ज है, जिसमें आपको क्रैश कोर्स मिल जाएगा। और इस क्रैश कोर्स में प्यारे साथियों मैं आपको गारंटी देता हूं, यदि आप इसको कंप्लीट पढ़ लोगे तो हंड्रेड परसेंट आपके पैंतीस प्लस क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे। अब यहाँ मैं कंटेंट की भी बता देता हूँ प्यारे साथियों, जो क्रैश कोर्स होता है उसमें केवल और केवल वही कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाता है जो बहुत महत्वपूर्ण होता है और जहाँ से क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांस होते हैं। इसलिए यहाँ पर जो आपको कंटेंट मिलेगा वो बहुत लंबा चौड़ा, बहुत डिटेल वाला नहीं मिलेगा, बल्कि शॉर्ट स्मार्ट समरी टाइप के नोट्स मिलेंगे, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट नोट्स मिलेंगे, जहां से आसानी से 35 प्लस क्वेश्चन ठीक कर सकते हो आप, ठीक है। और उनको आप 10 से 15 दिन में बहुत अच्छे से तैयार भी कर सकते हो। विद्यार्थी केंद्रित कक्षा का प्रयोजन। अब प्यारे साथियों, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, वो अंडरस्टैंडिंग टाइप का क्वेश्चन है। जिसने समझ लिया वो कैंडिडेट इस क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट ठीक करके आएगा। विद्यार्थी केंद्रित, हमें इतना तो पता है भाई, विद्यार्थी का मतलब स्टूडेंट है, केंद्रित का मतलब है स्टूडेंट सेंटर में है। अब स्टूडेंट सेंटर में है, इसका मतलब क्या है कि भाई सब कुछ स्टूडेंट के अनुसार हो रहा है। जब मैंने पेड बैच में पढ़ाया था प्यारे साथियों, दो तरीके के मेथड होते हैं, एक टीचर सेंटर मेथड होता है, एक स्टूडेंट सेंटर मेथड होता है। जो टीचर सेंटर मेथड होता है ना, उसमें प्यारे साथियों जो टीचर होता है वो सेंटर पे होता है, मतलब पूरी की पूरी जो क्लास होती है वो टीचर के निर्देशानुसार चलती है। स्टूडेंट उसमें गौण रूप में होते हैं जो चुपचाप बैठ के सुनने का काम करते हैं। जबकि जो स्टूडेंट सेंटर मेथड होता है उसमें प्यारे साथियों जो पूरी की पूरी क्लास है वो स्टूडेंट के अकॉर्डिंग चलती है। उसमें जो टीचर होता है वो तो केवल एक हेल्पर के रूप में काम करता है कि यदि स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है, तो वो उसका डाउट क्लियर कर दे, बस इतना होता है टीचर का योगदान। तो जो स्टूडेंट सेंटर मेथड है उसमें मुख्य भूमिका में स्टूडेंट रहता है, टीचर एक हेल्पर के रूप में होता है। जो टीचर सेंटर मेथड होता है उसमें टीचर सेंटर में होता है, मुख्य भूमिका में होता है, और जो स्टूडेंट होता है वो केवल बैठकर सुनने का काम करता है, निष्क्रिय श्रोता के रूप में काम करता है, या फिर उसको हम गौण भूमिका में भी बोल सकते हैं। अब आपको यहां पता चलाना है कि प्यारे साथियों कौन सा ऐसा क्रम है यहां पर जो हमें बता रहा है कि ये एक स्टूडेंट सेंटर मेथड का एग्जाम्पल है। व्यक्तिगत विभिन्नता से निपटने के लिए, शिक्षक उन्मुखी व्याख्यान का ह्रास करने के लिए, पूर्ववर्ती ज्ञान का प्रत्यास्मरण करने के लिए, समग्र कक्षा को अंतर्भूत करने के लिए विद्यार्थी केंद्रित कक्षा का प्रयोजन है। प्यारे साथियों, क्या कारण है जिसकी वजह से विद्यार्थी केंद्रित कक्षा का आयोजन किया जाता है? ऐसा क्या रीजन है कि स्टूडेंट सेंटर मेथड को अप्लाई किया जाता है? ऐसी क्या जरूरत पड़ी कि स्टूडेंट सेंटर मेथड को लाना पड़ा?
व्यक्तिगत विभिन्नता से निपटने के लिए। अब व्यक्तिगत विभिन्नता का मतलब है कि भाई जितने भी कैंडिडेट बैठे हुए हैं वो सभी के सभी अलग-अलग तरीके के हैं। हर एक कैंडिडेट का मेमोरी लेवल भी अलग है, हर एक कैंडिडेट का अंडरस्टैंडिंग लेवल भी अलग है, हर एक कैंडिडेट की जो सोचने की जो कैपेसिटी है वो भी अलग है, मेमोरी लेवल भी अलग है। मतलब कक्षा में जितने भी कैंडिडेट बैठे हैं वो अलग-अलग तरीके के हैं, उनका जो मेमोरी लेवल है, अंडरस्टैंडिंग लेवल है, कैपेसिटी लेवल है, सारा सब कुछ अलग-अलग है। तो सभी के सभी स्टूडेंटों को एक समान मानकर नहीं पढ़ाया जा सकता। हर एक कैंडिडेट को अलग-अलग तरीके से मानकर पढ़ाया जाए कि भाई कुछ कमज़ोर भी हैं, कुछ बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट भी हैं, कुछ एवरेज टाइप के भी हैं। तो इस तरीके से पढ़ाया जाए ताकि तीनों के तीनों कैटेगरी के कैंडिडेटों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। और इसी की वजह से प्यारे साथियों स्टूडेंट सेंटर मेथड को अप्लाई किया गया। जो बिल्कुल कमज़ोर कैंडिडेट है वो कह सके सर हमारे ये टॉपिक समझ में नहीं आ रहा, आप इसको जीरो लेवल से पढ़ाओ। इंटेलिजेंट कहते हैं सर ये हमारा पढ़ा हुआ है, टीचर बोलेगा भाई पढ़ा हुआ है तो दो मिनट शांति रख, जो तेरा नहीं पढ़ा हुआ उसको देख लेना, बाकी जो बिल्कुल कमजोर है जिनको कुछ नहीं पता उनको आने दो लेवल पे तेरे। शिक्षक उन्मुखी व्याख्यान का ह्रास करना, भाई जो स्टूडेंट सेंटर मेथड है उसका कहीं ये उद्देश्य नहीं है कि जो टीचर सेंटर मेथड है उसका नुकसान हो, टीचर सेंटर मेथड को लोग भूलना शुरू करें, ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है इसका। Teacher student centre method teacher centre method के विरोध में नहीं आया, ये तो एक स्टूडेंटों की हेल्प करने के लिए आया है। पूर्ववर्ती ज्ञान का प्रत्यस्मरण करना, स्टूडेंट सेंटर मेथड के द्वारा हम अपने पूर्व ज्ञान को रिमाइंड नहीं कर सकते, उसको हम अच्छे से रिकॉलिंग नहीं कर सकते। समग्र कक्षा को अंतर्भूत करना, ये भी इसका एग्जाम्पल नहीं है। तो यहाँ पर प्यारे साथियों जिनका अंडरस्टैंडिंग लेवल ठीक है उन्होंने यहाँ पर ऑप्शन ए कर दिया होगा और ऑप्शन ए यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ठीक आंसर है। विचार प्रक्रिया ब्रेन स्टॉर्मिंग को एक विधि के रूप में किसके लिए प्रयुक्त किया जा सकता है? अब प्यारे साथियों इसको केवल वो कैंडिडेट ठीक कर सकते हैं जिनको थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग लेवल भी ठीक है और थोड़ा सा पढ़ा हुआ भी है। यदि जो लोग ब्रेन स्टॉर्मिंग के बारे में जानते हैं वो तो हंड्रेड परसेंट ठीक करेंगे, लेकिन जिन लोगों की सोचने की कैपेसिटी ठीक है ना वो भी इसको ठीक करेंगे। ब्रेन स्टॉर्मिंग का मतलब क्या है? शब्द से पता चला, ब्रेन, ब्रेन का मतलब है दिमाग, दिमाग, स्टॉर्मिंग, स्टॉर्मिंग, स्टॉर्म करने की बात की जा रही है, मजबूत करने की बात की जा रही है, ठीक है। तो ब्रेन स्टॉर्मिंग शब्द का मतलब हो गया, वैसे तुक्के टाइप से बता रहा हूं मैं, रियलिटी में तो कुछ और ही होता है, वो हम सिस्टमेटिक जो पेड क्लास होती है फुल बैच वाली वहां पर पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं ब्रेन स्टॉर्मिंग का मतलब बता रहा हूँ आपको। ब्रेन स्टॉर्मिंग दिमाग को स्टॉर्म करना, मजबूत करना। अब हमारा प्यारे साथियों दिमाग मजबूत कैसे होगा? जब हम इसका बहुत ज़्यादा काम लेंगे। अब काम कहाँ? नए नए विचार क्रिएट करने में, कुछ नया सोचने में, कुछ नया करने में। भाई जो चीज़ हमें ऑलरेडी आती है उसमें तो हम अपना दिमाग यूज करते नहीं। पाँच प्लस दो प्लस तीन ये हम पता नहीं कितनी बार से सोल्व कर रहे हैं, लेकिन पाँच प्लस दो प्लस तीन एक पाँच माइनस तीन प्लस दो भाग चार गुणा तीन। अब एक तो ये क्वेश्चन दूँ मैं और एक ये क्वेश्चन दूँ मैं। भाई ये सिंपल क्वेश्चन है, इससे आपका दिमाग अच्छा मतलब बहुत ज़्यादा क्रिएट नहीं होगा, आपका दिमाग बहुत अच्छे से यहाँ पर काम नहीं होगा, काम नहीं करेगा। लेकिन ये वाला है ना, इसमें आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। भाई हम अपना दिमाग कहाँ पर लगाते हैं? जो क्वेश्चन डिफिकल्ट टाइप के हैं, जो क्वेश्चन हमारे समझ में नहीं आ रही, वहाँ पर आप अपना दिमाग लगाते हैं, ठीक है ना। एक ऐसा क्वेश्चन जो आपको अच्छे से समझ में आ रहा है, वहाँ पर आप अपना दिमाग क्यों लगाओगे, क्योंकि वो तो आपको आ गया समझ में। लेकिन एक ऐसा क्वेश्चन जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, जो डिफिकल्ट है, जो कुछ नया है उसमें, तो आप वहाँ पर उसको समझने के लिए अपना दिमाग लगाओगे। और जब आप कुछ नया सीखने के लिए, कुछ नया समझने के लिए, कुछ नया करने के लिए अपना दिमाग लगाओगे तो आपका दिमाग मजबूत होगा। तो केवल आपको यहाँ पर यह पता चलाना है कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो हमारे दिमाग को मजबूत करने से संबंधित है। पहला, लीक से हटकर चिंतन करना, लीक से हटकर चिंतन करना, लीक से हटकर चिंतन करना, सुसंगत चिंतन करना, रुचि के क्षेत्र में नए विचारों को उत्पन्न करना, आलोचनात्मक चिंतन करना। समझ गए होंगे जिन लोगों का थोड़ा सा भी सही ढंग से अंडरस्टैंडिंग लेवल है, उन्होंने ऑप्शन ए कर दिया होगा यहाँ पर। भाई सुसंगत चिंतन, सुसंगत चिंतन का मतलब है जो सही ढंग के चल रहा है वो चल रहा है बस। भाई जो चीज चल रही है उसको चलने दे रहे हैं। जो लोग हैं ऐसे लोग जो कुछ चल रहा है उसको चलने दे रहे हैं, वो कोशिश नहीं करे कि हम कुछ नया करें, तो उनका दिमाग तो मजबूत होगा ही कहाँ से, बिल्कुल भी नहीं होगा। रुचि के क्षेत्र में ऐसे लोग जिनको किसी क्षेत्र में काम करने में मजा आता है, बस वो उसी में लगे हुए हैं। तो यदि आप सपोज that आपको मैथ पढ़ने में मजा आता है, आप मैथ ही मैथ में लगे हुए हो, ठीक है, मैथ मैथ में लगे हो, मैथ मैथ में लगे हो, आप जीके में, इंग्लिश में और कहीं पर नहीं घुस रहे आप, तो आपका जो दिमाग है वो बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं होगा। आप यदि मैथ भी आपकी रुचि है, उसमें भी आप कुछ नया कर रहे हो, साथ में आप इंग्लिश में भी नया कर रहे हो, हिंदी में भी नया कर रहे हो, साइंस में भी नया कर रहे हो, जीके में भी नया कर रहे हो, आप चारों तरफ कुछ नया नया सीखने की कोशिश कर रहे हो, तो आपका दिमाग बहुत ज़्यादा मजबूत होगा, ठीक है। तो रुचि के क्षेत्र में काम करने से आपको ना तो कभी दिमाग लगाना पड़ेगा और ना कुछ आप नया कर पाओगे, ना कुछ नया सीख पाओगे। आलोचनात्मक चिंतन, भाई दूसरे की आलोचना करने से तो कभी दिमाग मजबूत नहीं होता, कभी दिमाग तेज नहीं होता दूसरों की आलोचना करने से। अब लीक से हटकर चिंतन करना, भाई लोग इस रास्ते से चल रहे हैं सभी के सभी, आपने बोला कि नहीं भाई मैं इस रास्ते से नहीं चल रहा हूँ, इससे तो पूरी दुनिया चल रही है, मैं एक नया रास्ता बनाऊंगा। आपने एक नया रास्ता बनाया, इस तरीके से चल रहे हो, तो आपने क्या क्या कुछ नया क्रिएट किया। भाई एक लीक पड़ी हुई है, एक रास्ता है, उससे सब लोग चल रहे हैं, उनको चलने में कोई परेशानी नहीं आ रही क्योंकि रास्ता बना हुआ है। आप एक नए रास्ते से जाने की कोशिश करो कि यार मैं तो एक नए रास्ते से जाऊंगा, तो आपको पहले दिमाग लगाना पड़ेगा कि यदि मैं ये रास्ता है, यदि मैं यहाँ से घूमूंगा तो क्या मैं आगे पहुँच जाऊँगा? तो पहले तो आप यहाँ पर दिमाग लगाओगे ज़बरदस्त तरीके से, फिर आप पूरे रास्ते दिमाग लगाते हुए चलोगे कि क्या मैं जिस रास्ते से चल रहा हूँ उस रास्ते से क्या मैं उसी रास्ते पर पहुँच पाऊँगा जहाँ पर मैं जाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर भी आप हर एक जगह पर अपना दिमाग लगाते चलोगे, यहाँ पर कट आया, यहाँ पर कट आया, यहाँ पर कट आया, तो हर एक कट में अपना दिमाग लगाओगे कि यार मेरे को यहाँ घूमना है या फिर सीधा चलना है, यहाँ घूमना है या सीधा चलना है, यहाँ घूमना है सीधा चलना है। इस तरीके से आप दिमाग लगाते हुए चलोगे तो आपका दिमाग तुलनात्मक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत होगा, दिमाग को आप ज़्यादा यूज लोगे। तो लीक से हटकर यदि आप चिंतन करोगे, जिसको हम आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग बोलते हैं, तो आपका ब्रेन स्टॉर्मिंग बहुत ही अच्छे से होगा। तो यदि प्यारे साथियों आप इस तरीके से सोच सोच कर, समझ समझ कर क्वेश्चन को सोल्व करते हो तो आप हंड्रेड परसेंट पेपर में तुलनात्मक रूप से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ठीक करोगे, अंडरस्टैंडिंग टाइप के हर एक क्वेश्चन को ठीक करोगे। फिर से मैं कह रहा हूँ, हमें क्वेश्चन को समझते हुए पढ़ना है, हमें क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ना है, हमें क्वेश्चन को थोड़ा स्पीड से पढ़ना है, हमें क्वेश्चन को इतना धीरे नहीं पढ़ना कि क्वेश्चन पढ़ने में ही सारा टाइम निकल जाए, ठीक है। तो इस तरीके से यदि आप और भी बहुत सारी क्लासेस देखना चाहते हो तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और आपके जितने भी जिगरी दोस्त हैं सभी के साथ जरूर शेयर कर दो। बाकी आप क्रैश कोर्स लेना चाहते हो 35 प्लस क्वेश्चन ठीक करने के लिए फर्स्ट पेपर में, तो आप क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।